हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आपका एक YouTube चैनल है और आपके YouTube चैनल की जो पेमेंट है अभी तक बैंक अकाउंट में नहीं आई है, तो आपके मन में एक ही सवाल गूंजता होगा कि आखिर अपनी बैंक अकाउंट कौन सी लगाएं, यानी कि बैंक खाता कौन सा लगाएं YouTube की पेमेंट लेने के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो सबसे अच्छा बैंक है वो कौन सा है और आपको कौन-कौन सी यहाँ पर सावधानी बरतनी चाहिए। इसी के साथ में अगर आपका पैसा है जो YouTube से आपके बैंक अकाउंट में अभी तक नहीं आया है या फिर शो नहीं हो रहा है आपके बैंक खाते में, और इसी के साथ में आपके पास यहाँ पर गूगल एडसेंस की तरफ से यहाँ पर मेल भी आ चुका है कि जो पैसा है हमने आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया है, पर कई बार ऐसा देखने को मिला है कि जो पैसा है हमारे बैंक अकाउंट में नहीं शो करता है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, इसी के साथ में कौन सा हमें बैंक खाता अपने यूट्यूब की आईडी से लिंक करना चाहिए ताकि पेमेंट आने में किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत ना हो। इसी के साथ में हम बात करेंगे आज की इस video में कि आखिर आपको कौन-कौन सी सावधानियों को आपको यहाँ पर बरतना चाहिए। तो चलिए video शुरू करते हैं। ये दोस्तों एकदम बिल्कुल न्यू चैनल है, इससे पहले चैनल था जो कि हमारा था टेक्निकल प्रेम शंकर नाम से, वो चैनल यहाँ पर डिलीट हो चुका है। तो ये एकदम बिल्कुल न्यू चैनल है, चैनल को सपोर्ट करें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर आपको अपने YouTube की पेमेंट लेने के लिए आपको कौन से बैंक अकाउंट की यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है। आपको अपने बैंक अकाउंट आपको वो सिलेक्ट करना है जिसका स्विफ्ट कोड आपको वहाँ पर आराम से मिल जाए। स्विफ्ट कोड क्या होता है, इसी के साथ में काफ़ी लोगों को इसके बारे में भी पता नहीं होता है, क्योंकि मैं जब मेरा पहला जो चैनल था टेक्निकल प्रेम सिंह के नाम से, जब मुझे बैंक अकाउंट वहाँ पर ऐड कर रहा था तो मुझे वहाँ पर स्विफ्ट कोड की ज़रूरत भी पड़ी थी। और इसी के साथ में जब मैं बैंक में गया स्विफ्ट कोड लेने के लिए तो बैंक मैनेजर को भी पता नहीं था कि आखिर स्विफ्ट कोड क्या होता है। तो मैंने उन्हें कहा कि आप अपनी बड़ी ब्रांच फ़ोन करें, और इसी के साथ में जब उन्होंने बड़ी ब्रांच फ़ोन किया था तब उन्हें पता चला कि आखिर स्विफ्ट कोड क्या होता है और स्विफ्ट कोड आखिर काम कैसे करता है। स्विफ्ट कोड यहाँ पर पैसे ट्रांजैक्शन को लेकर काम करता है। एक कंट्री से दूसरे जब हम कंट्री में पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तब हमें स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ती है। तो ये ग्यारह अंकों का होता है, जैसे कि कंट्री और आपके बैंक और इसी के साथ में बैंक अकाउंट नंबर और इसी के साथ में कई सारे अक्षर से और भी कई सारे मतलब होते हैं। तो ये जो आपका स्विफ्ट कोड होता है वो ग्यारह अंकों का होता है। तो आपको कुछ ऐसी बैंक में खाता खुलवाना है जैसे कि बड़ी बैंक, जैसे कि कुछ जो मिनी ब्रांच होती हैं वहाँ से खाता खुलवा लेते हैं तो वहाँ पर आपको ना तो स्विफ्ट कोड मिल पाता है, तो जाकर आप अपनी मेन ब्रांच से ही खाता खुलवाएं। और इसी के साथ में मैं चलिए अपनी बात कर लेता हूँ। मेरा जो खाता था वो पंजाब नेशनल बैंक में था और मुझे यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं आई थी, क्योंकि कई बार ऐसा देखने को भी मिला था जो मेरी पेमेंट थी वो वहाँ पर लेट आती थी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बैंक मैनेजर से भी बात जाके की थी, तो उन्होंने कहा था कि कई बार ऐसा हो जाता है जो छुट्टी पड़ जाती हैं सरकारी कर्मचारी लोगों की, तो वहाँ पर इस वजह से यहाँ पर जो पेमेंट है वो लेट हो जाती है। हालांकि पेमेंट यहाँ पर मेरी आ जाती थी, जैसे कि यहाँ पर पंद्रह तारीख को गूगल एडसेंस में ट्रांसफ़र हो जाती है और गूगल एडसेंस से आपके बैंक खाते में इक्कीस से बाईस तारीख में हो जाती है, ठीक है। और जो पैसा है आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है छब्बीस तारीख तक। तो ये कुछ यूट्यूब की जो ट्रांजैक्शन है जो कि पेमेंट को लेकर, तो वो ये है। और इसी के साथ में आप बात कर लेते हैं, आप जो बैंक अकाउंट है वो आप अपना पंजाब नेशनल बैंक का लगा सकते हैं। इसी के साथ में जिस बैंक का आपको स्विफ्ट कोड मिल जाए तो आप उसी का ही आप यहाँ पर बैंक अकाउंट अटैच कर सकते हैं। इसी के साथ में कई बार ऐसा देखने को भी मिला है कि जो पैसा है वो आपके गूगल एडसेंस से भी ट्रांसफ़र हो ट्रांसफ़र हो जाता है और आपके बैंक खाते में भी नहीं आता है। तो आप यहाँ पर अपने बैंक जाके, ब्रांच जाके आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसी के साथ में आपके पास एक मेल भी भेजा जाता है, तो आप उस मेल का यहाँ पर स्क्रीनशॉट या फिर आप उसकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड करा के और आराम से आप उसे अपने बैंक मैनेजर को भी दे सकते हैं। तो वहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स मिल जाती है और आप उस डिटेल को वहाँ पर दिखा सकते हैं। कई बार ऐसा देखने को भी मिला है कि जो बैंक मैनेजर होते हैं वो सिर्फ बात को टालते हैं, तो आप उनसे बोल सकते हैं कि जो स्विफ्ट कोड जो आपका ही है तो आपके ही यहाँ पर अकाउंट में आया होगा, या फिर आप यहाँ पर मुझे लिख कर दे दें कि आपके बैंक खाते में ये पैसा नहीं आया है, तो मैं इसी के हिसाब से यहाँ पर कार्रवाई करूँगा। तो आप ऐसा उनसे बोल सकते हैं, तो वो आपके जो प्रॉब्लम है वो ज़रूर ही देखेंगे, ठीक है। लोगों को ये भी दिक्कत आती है कि भाई हमारे यूट्यूब की जो वाई टी स्टूडियो है वो सौ डॉलर दिखा रहा है, ठीक है, पर जो पैसा है अभी तक हमारे बैंक अकाउंट में नहीं पहुंचा है। तो चलिए मैं आपको ये भी क्लियर कर देता हूं। जैसे कि यूट्यूब की जो वाई टी स्टूडियो है वो यहाँ पर अट्ठाईस दिन का डाटा दिखाती है, ठीक है। अगर आपके अट्ठाईस दिन में सौ डॉलर या फिर सौ डॉलर से अधिक पैसे हो जाते हैं, यानी कि सौ डॉलर का मतलब है कि आपके आठ हज़ार तीन सौ कुछ रुपये हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो अगर सौ डॉलर से अगर आपके पैसे ऊपर हो गए हैं और वो एडसेंस में जाके ट्रांसफ़र हो जाते हैं, तो ये क्लियर आपको वहाँ पर एडसेंस से ही पता चलेगा कि जो पैसे हैं आपके बैंक अकाउंट में कब ट्रांसफ़र होंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो कि मेरे जो यूट्यूब की पेमेंट है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है, पर यहाँ पर तो आपको सौ डॉलर से ऊपर देखने को मिल रहा है, पर यहाँ पर जो मेरा एडसेंस अकाउंट है वहाँ पर आपको सौ डॉलर से ऊपर देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो कहने का मतलब है जो पैसे हैं जो कि मेरे अगले मंथ यहाँ पर मेरे बैंक अकाउंट में जाएंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी आपका पैसा है वो एक भी रुपया कहीं पर नहीं मारा जाएगा, तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो अट्ठाईस दिन का जो आपका पैसा है वो दिखाता है वाई टी स्टूडियो में, और उसके बाद जो पंद्रह तारीख को जो यूट्यूब की पेमेंट होती है वो जाती है आपकी एडसेंस अकाउंट में, और एडसेंस अकाउंट से आपकी इक्कीस से बाईस तारीख में आपके बैंक अकाउंट में जाती है। उसके बाद में चार से पाँच दिन में आपके बैंक खाते में पैसे को भेज दिया जाता है। तो ये तो था कुछ प्रोसेस। इसी के साथ में काफ़ी लोगों के मन में और भी कोई भी सवाल है या कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।